आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि आज के युग में जिस प्रकार हमारा लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है तो हमारा अपनी हेल्थ के प्रति अवेयरनेस काफ़ी कम हो रहा है, क्योंकि ठंड से भी कई बार एंजाइना या हार्ट अटैक तक अगर तीव्र सर्दी में हम बाहर निकल रहे हैं तो वह भी व्यक्ति को हो सकता है। और जो ब्रेन अटैक जिसको हम बोलते हैं फालिश, उसकी भी संभावना सर्दियों के मौसम में, वह भी विशेषकर सुबह के समय वह काफ़ी बढ़ जाती है। तो इसके प्रति भी हमें काफ़ी सावधान रहना होगा, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के जो बिल्कुल रीसेंट डाटा है वो यही बताते हैं कि पूरे विश्व में सब में ज़्यादा मृत्यु का कारण इस समय हृदय की बीमारियां हैं। उसके नंबर बाद उसका आता है फालिश, brain attack, that is stroke. तो स्ट्रोक और हार्ट अटैक दो ऐसी समस्याएं हैं जो कि सब में ज़्यादा प्राणघातक हैं विश्व में। तो इन दो की रोकथाम के लिए हमें काफ़ी जागरूक रहना होगा। तो सर्दियों के समय एक तो ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना एक सामान्य बात है, तो ऐसे में कई बार हमें अपने चिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए कि ऐसा तो नहीं कहीं हमारी दवा की थोड़ी डोजिंग बढ़ाई जाए, क्योंकि सर्दियों के समय कई बार जो पसीना उतना निकलता नहीं है तो व्यक्ति का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो ऐसे में हो सकता है कि चिकित्सक आपसे कहे कि आप अपनी डोज बढ़ा लें। तो सर्दियों के आने वाले जो मौसम है उसके बारे में मैं यही कहना चाहूँगा कि एक तो हम अपना ब्लड प्रेशर दोबारा से नपवाएँ, रेगुलर चिकित्सक के पास जाएं, बहुत सर्दी में सुबह व्यायाम के लिए या मॉर्निंग वॉक के लिए ना निकलें, और अगर निकलते भी हैं तो उस समय निकलें जिस समय थोड़ा तापमान ठीक है, या बहुत ठंड में निकलना पड़ रहा है तो हमारे ऊपर कोई भी अच्छी सी गर्म चादर या फिर कोई ट्रैक सूट वगैरह हम लेके निकलें।